हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे से होंगे, आप लोगों की पढ़ाई भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। बच्चों, आज से मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पे बायोलॉजी के इंट्रोडक्शन का, या इसे कह लें बायोलॉजी के बेसिक्स के लेक्चर्स का एक सीरीज लाने जा रहा हूं। और ये लेक्चर्स उन बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे जिन बच्चे का बायोलॉजी का बेस कमज़ोर है, या फिर वो बच्चे जो टेंथ पास करके नीट और ट्वेल्थ की तैयारी एक साथ करना चाहते हैं, या ट्वेल्थ पास करके नीट की तैयारी करना चाहते हैं। बच्चों, मैं पिछले चौंतीस सालों से है ना मेडिकल एंट्रेंस के लिए बायोलॉजी पढ़ा रहा हूं और मेरे द्वारा पढ़ाए गए बहुत सारे स्टूडेंट्स आज बहुत ही सक्सेसफुल डॉक्टर्स हैं। साथ साथ कई स्टूडेंट्स साइंटिस्ट भी हैं और कई स्टूडेंट्स बहुत ही सक्सेसफुल टीचर्स भी हैं। तो इतने लंबे टीचिंग कैरियर में मैंने ये देखा है कि मेरे यहाँ जो बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए ऑफलाइन क्लास में, उनमें से कुछ बच्चों का बायोलॉजी का बेस कमज़ोर रहता है। यही कारण है कि मैं अपने यहाँ बायोलॉजी के मेन सिलेबस को स्टार्ट करने के पहले शुरू के एक महीने बायोलॉजी का सिर्फ बेसिक्स ही पढ़ाता हूँ, बायोलॉजी को जीरो से स्टार्ट करता हूँ, और जब ये इंट्रोडक्शन समाप्त हो जाता है तभी ही मैं मेन सिलेबस को स्टार्ट करता हूं। तो मैंने सोचा अगर इस बायोलॉजी के इंट्रोडक्शन का लेक्चर का सीरीज यूट्यूब पे डाल दिया जाए तो आप लोगों के लिए ये बहुत फायदेमंद होगा, है ना। आप लोगों का बायोलॉजी का बेस काफ़ी अच्छा हो जाएगा। और इन लेक्चर्स को देखने के बाद आप मेरे यहाँ पढ़ने आए या फिर कहीं भी पढ़ने जाएं, आपको बायोलॉजी समझने में कोई कठिनाई नहीं होगी। हाँ, मैं एक बात कहना चाहूँगा कि मेरे इस लेक्चर्स को आप सीरियल वाइज देखें, वन बाय वन करके देखें, स्किप करके ना देखें, तो इससे आप लोगों को बहुत फायदा होगा। ठीक है, तो बच्चों मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं लेक्चर नंबर वन। और इस लेक्चर को शुरू करने के पहले मैं आपसे एक और बात करना चाहूँगा कि जो भी लेक्चर्स होंगे मेरे इस इंट्रोडक्शन के सीरीज के, उसमें मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों ही वर्ड्स का इस्तेमाल करूंगा। ठीक है, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो हिंदी वर्ड्स पे उतना ध्यान ना दें, उनको हिंदी वर्ड्स पे ध्यान नहीं देना है। लेकिन जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं उनको सीखना होगा कि भाई इस इंग्लिश शब्द का हिंदी ये होता है या फिर इस हिंदी शब्द का इंग्लिश ये होता है। और धीरे धीरे हिंदी मीडियम वाले बच्चे को स्विच करके पूरी तरह से किस पे आना पड़ेगा, इंग्लिश पे आना पड़ेगा। तो जब तक मेरा लेक्चर का सीरीज चलेगा, उन सारे लेक्चर्स में जहां जहां मुझे लगेगा कि इस इंग्लिश शब्द का हिंदी बोलना चाहिए तो मैं उसका हिंदी आपको बता दूंगा। सिर्फ इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे इस पर ध्यान ना दें, ठीक है। तो चलिए स्टार्टिंग हम लोग करेंगे इस लेक्चर का, है ना, सेल से। यानी सेल का हिंदी क्या होता है बाबू? कोशिका।
ठीक है, तो सबसे पहले हम लोगों को ये जानना है कि सेल या कोशिका है ना, इसकी खोज किसने की थी, यानी सेल वाज डिस्कवर्ड बाय, ठीक है, सेल को किसने डिस्कवर किया था? तो सेल वाज डिस्कवर्ड बाय, इसका आंसर क्या होगा बाबू? तो साइंटिस्ट का नाम है रॉबर्ट हुक साहब। रॉबर्ट हुक साहब ने सेल को सबसे पहले खोजा था, ठीक है। और साथ साथ इस सेल से जुड़े हुए और भी कई साइंटिस्ट हैं जिसको हम लोगों को मेन सिलेबस जब पढ़ेंगे वहां पढ़ना होगा। फिलहाल इतना जानिए कि सेल का खोज किसने किया था, रॉबर्ट हुक साहब ने किया था, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, सेल दो प्रकार के होते हैं, ये भी आप लोग पहले पढ़े होंगे नाइन्थ या एलेवेंथ में। ध्यान दीजिएगा, सेल्स कितने टाइप के होते हैं बाबू? दो प्रकार के। एक सेल होता है, है ना, प्रोकैरियोटिक सेल, और एक क्या कहलाता है, यूकैरियोटिक सेल। तो ध्यान दीजिए कौन सा सेल हुआ, प्रोकैरियोटिक सेल, और दूसरा सेल कौन सा हुआ, यूकैरियोटिक सेल, ठीक है। प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल में ये प्रोकैरियोट शब्द का मतलब क्या होता है, यूकैरियोट शब्द का मतलब क्या होता है, तो ये सब आप नाइन्थ क्लास में या एलेवेंथ क्लास में पढ़े होंगे, ठीक है। इसको मैं भी आगे चल करके इंट्रोडक्शन क्लास में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल सिर्फ यहां ये जानिए कि प्रोकैरियोट में आते कौन-कौन से हैं और यूकैरियोट में आते कौन से एग्जाम्पल्स हैं। तो प्रोकैरियोट में आते हैं बैक्टीरिया, ठीक है। बैक्टीरिया का हिंदी होता है जीवाणु, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल प्रोकैरियोट्स का क्या होगा, इसमें और कौन आएगा, तो आएगा ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है, ब्लू ग्रीन एल्गी जिसको हिंदी में कहते हैं नील हरित शैवाल। इसके अलावा और भी दूसरे एग्जाम्पल्स इसमें आते हैं, ठीक है। उसी तरह से यूकैरियोट में कौन आता है बाबू, तो यूकैरियोट में आएंगे फंजाई, ठीक है। और कौन आएंगे बाबू, प्लांट या पेड़ पौधा, ठीक है। और कौन आएगा बाबू, एनिमल्स, जंतु। ये सभी आएंगे किसमें, यूकैरियोट में, ठीक है। तो भाई इनके सेल्स को हम कौन सा सेल कहेंगे, यूकैरियोटिक सेल, और इनके सेल को हम क्या कहेंगे, प्रोकैरियोटिक सेल, ठीक है। और अब ध्यान दीजिए, यहां पर हम कौन सा एग्जाम्पल ले रहे हैं स्टडी करने के लिए, तो यहां हम लोग स्टडी करने के लिए ले रहे हैं यूकैरियोटिक सेल, और यूकैरियोटिक सेल में भी कौन सा सेल बाबू, प्लांट सेल, ठीक है। ये जो डायग्राम है ये प्लांट सेल का डायग्राम है, और इसी को पढ़ते समय हम लोग प्लांट सेल को कहीं-कहीं पे कंपेयर कर लेंगे किसके साथ, एनिमल सेल के साथ। यानी प्लांट सेल की तुलना हम लोग कहीं-कहीं पे कर लेंगे किसके साथ, एनिमल सेल के साथ। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सेल के बारे में पढ़ना, ठीक है। ये जो सेल है कौन सा सेल है बाबू, ये यूकैरियोटिक सेल है, ठीक है। और यूकैरियोट में भी कौन सा सेल है, ये प्लांट का सेल है।
ठीक है, इस प्लांट सेल में अगर हम इसका स्ट्रक्चर डिटेल में जानने का कोशिश करें तो इस प्लांट सेल में हमको क्या मिलने वाला है सबसे पहले देखिए तो यहाँ सेल वॉल, ठीक है, जिसका हिंदी नाम क्या होता है? कोशिका भित्ति, सेल वॉल या कोशिका भित्ति। और सेल वॉल कैसा नेचर का होता है? तो सेल वॉल होता है बाबू नॉन लिविंग नेचर का। ठीक, सेल वॉल का नेचर कैसा होगा? नॉन लिविंग होगा। ठीक है, और ये सेल वॉल पाया कहां जाएगा? तो ध्यान दीजिए, cell wall is present in, present का मतलब क्या होता है? उपस्थित। देखिए यहां प्लस एंटी का मतलब प्रेजेंट और माइनस एंटी का मतलब एब्सेंट। एब्सेंट का मतलब क्या हुआ? अनुपस्थित। तो cell wall is present in, cell wall उपस्थित है किसमें? तो ये पाए जाते हैं प्लांट सेल्स में, और साथ साथ बाबू किसमें पाए जाते हैं? फंजाई में। तो सेल वॉल प्लांट सेल में मिलेगा और किसमें मिलेगा? फंजाई में मिलेगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, एनिमल के सेल्स में सेल वॉल क्या होते हैं बाबू? एब्सेंट होते हैं। ठीक है, जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाए जाते हैं। ठीक, अब एक और चीज देखिएगा कि सेल वॉल के बारे में यहां लिखा हुआ है कि सेल वॉल कैसा है? नॉन लिविंग है। कुछ लड़का बोलेगा सर हम सेल वॉल को नॉन लिविंग नहीं बोल करके डेड बोल सकते हैं क्या? ठीक है, तो आंसर क्या होगा? नहीं, इसको नॉन लिविंग ही बोलना है, इसको हम डेड नहीं बोल सकते। क्यों भाई? तो जरा ध्यान से देखिएगा, तीन शब्द हैं। एक शब्द कौन सा होता है बाबू? लिविंग। ठीक है, एक शब्द क्या होता है? तो डेड, और एक शब्द होता है बेटा नॉन लिविंग। ठीक है, तो ये इसमें ध्यान से देखिएगा, लाइफ किसके पास है? तो लाइफ लिविंग के पास है, इसके पास जीवन है। डेड के पास जीवन नहीं है, इसके पास लाइफ नहीं है, आप जानते हैं। और नॉन लिविंग जो होता है इसके पास भी लाइफ नहीं होता है, इसके पास भी जीवन नहीं होता है। तो लाइफ डेड के पास भी नहीं है, नॉन लिविंग के पास भी नहीं है, लेकिन इन दोनों में अंतर क्या है? तो ध्यान से देखिएगा, है ना, इसका हिंदी जरा सुनिए। लिविंग को आप हिंदी में कहते हो सजीव, क्या बोलते हो हिंदी में? सजीव। डेड को हिंदी में आप कहते हो मृत, ठीक है, डेड को हिंदी में क्या कहते हैं? मृत। और नॉन लिविंग को हम कहते हैं निर्जीव, क्या बोलते हैं इसको? निर्जीव। तो मृत किसको बोला जाए, है ना, कि जो पहले जिंदा था, जिनमें पहले जीवन था, वही बाद में मरते हैं। तो जो भी मृत है वो पहले क्या था? सजीव था। तो ध्यान दीजिए, डेड वो हैं जिनके पास पहले, ध्यान से देखिएगा, पहले इनके पास लाइफ था, लेकिन अभी इनके पास लाइफ नहीं है, यानी ये क्या हो चुका? मर चुका। ठीक है, डेड जो भी होगा उनके पास पहले लाइफ था, अब लाइफ नहीं है, अब वो मृत अवस्था में है। ठीक है, लेकिन नॉन लिविंग किसको बोलते हैं? तो जिनके पास पहले भी लाइफ नहीं था और जिनके पास अभी भी लाइफ नहीं है, उसी को नॉन लिविंग या क्या बोला जाता है, निर्जीव। ठीक है, जैसे ध्यान से देखिएगा, है ना, ईंट हो गया, पत्थर हो गया, बालू हो गया, ये सभी क्या है? नॉन लिविंग है, निर्जीव है। इनके पास पहले भी जीवन नहीं था, अभी भी जीवन नहीं है। ठीक है, और जो डेड हैं, है ना, इनके पास पहले लाइफ था लेकिन अभी लाइफ नहीं है। जैसे सपोज कीजिए कोई लकड़ी का, है ना, टुकड़ा, लकड़ी का गुटका, है ना, पहले ये कहां था? प्लांट का हिस्सा था, तो प्लांट के अंदर तो ये लिविंग स्टेट में रहा होगा, और बाद में हमने प्लांट को काट दिया, है ना, इनको मार दिया, और इनसे लकड़ी का गुटका हम निकाल लिए, तो ये लकड़ी का गुटका कैसा कहलाएगा? डेड कहलाएगा। ठीक है, उसी तरह से यहां ध्यान से देखिएगा, जहां तक सेल वॉल का सवाल है, ये बनता ही है नॉन लिविंग अवस्था में। ठीक है, ऐसा नहीं कि ये पहले जिंदा था बाद में मर गया सेल वॉल, ऐसा कुछ नहीं, ये बनता ही है किस अवस्था में? नॉन लिविंग अवस्था में। इसलिए सेल वॉल को कभी भी हम लोग डेड नहीं बोल सकते हैं। यहां तक क्लियर हो गया? ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखिएगा, प्लांट सेल में <clears throat> प्लांट सेल में सेल वॉल के अंदर अगर हम देखें तो सेल वॉल के अंदर देखिए, बाहर में क्या था? सेल वॉल था। सेल वॉल के अंदर अगर हम देखें तो एक लेयर और मिलेगा, एक परत और मिलेगा, और इसका नाम है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन को हिंदी में कहते हैं झिल्ली, या प्लाज्मा मेम्ब्रेन का हिंदी क्या होगा? प्लाज्मा झिल्ली। ठीक है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन बाबू कहां पाया जाएगा? तो it is present in all type of cells, ये हर एक प्रकार की कोशिका में पाया जाएगा। अर्थात इसके ऊपर जो हम लोग पढ़े प्लांट सेल, इसमें भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, फंजाई इसमें भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगा, और एनिमल सेल इसमें भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगा। तो plasma membrane is present in all type of cells. ठीक है, और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नेचर कैसा होगा? तो it is living in nature. ध्यान दीजिएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नेचर लिविंग होगा, ये सजीव होते हैं। और सेल वॉल कैसे होते हैं बाबू? तो ये निर्जीव होते हैं, नॉन लिविंग होते हैं। ठीक है, इस आधार पर हमको प्लांट और एनिमल सेल में एक डिफरेंस मिल जाता है। क्या मिलता है, जरा यहां ध्यान से देखिएगा। जैसे सपोज कीजिए हमसे कहा कि कोई भाई प्लांट सेल का पिक्चर बनाओ, तो ध्यान से देखिएगा, जब हम प्लांट सेल का पिक्चर बनाएंगे तो इसमें सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, सबसे बाहरी लेयर क्या बनाएंगे, तो यहां पर होगा सेल वॉल। ध्यान से देखिए, सेल वॉल। और सेल वॉल कैसा नेचर का होगा? नॉन लिविंग नेचर का।
ठीक है, और उसके अंदर हमको दूसरा लेयर मिलेगा, वो कौन सा लेयर होगा? प्लाज्मा मेम्ब्रेन का। तो ध्यान से देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और ये कैसा नेचर का होगा? लिविंग नेचर का। और अगर हमसे कहा जाए कि भाई एनिमल सेल का पिक्चर बनाइए, तो एनिमल सेल का पिक्चर जब बनाएँगे तो यहाँ पर है ना सबसे बाहरी लेयर के रूप में हमको यहाँ सेल वॉल नहीं मिलेगा। ठीक है, क्योंकि अभी पढ़े हम लोग एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं होते हैं। ठीक है, और एनिमल सेल का इसका मतलब सबसे बाहरी कवरिंग कौन बनाने वाला है? तो एनिमल सेल का सबसे बाहरी कवरिंग बनाने वाला है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, तो एनिमल सेल का सबसे बाहरी कवरिंग प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाएगा। अब प्लांट सेल का सबसे बाहरी कवरिंग कौन बनाया? Cell wall. हाँ, प्लांट सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, लेकिन वो सबसे बाहरी कवरिंग नहीं है, वो सेल वॉल के अंदर है। ठीक है, और अब यहीं पर आपसे एक क्वेश्चन किया गया। कैसा क्वेश्चन? जरा ध्यान से देखिए। आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि बताओ भैया, आउटर मोस्ट कवरिंग ऑफ किसका भाई? Plant cell. प्लांट सेल का सबसे बाहरी कवरिंग क्या होगा? ठीक है, और आपके सामने एक चॉइस रखा गया। कैसा चॉइस रखा गया? पहला चॉइस दिया गया आपको, दूसरा ऑप्शन दिया गया प्लाज्मा मेम्ब्रेन, तीसरा दिया बोथ, और चौथा दिया गया नन। ठीक है, तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या होगा? आप अच्छी तरह से जानते हैं, प्लांट सेल का बाहरी कवरिंग कौन सा है? सेल वॉल है। टिक लगा दिए इसमें, ये करेक्ट हो गया। लेकिन एग्जामिनर क्या कर सकता है, यहीं पर चॉइस को चेंज कर देगा। यहाँ ये ऑप्शन इस तरह से दे देगा, जैसे पहला दे दिया है ना क्या चीज बाबू, नॉन लिविंग, दूसरा ऑप्शन दे दिया लिविंग, और तीसरा ऑप्शन दे दिया है ना कौन सा, तो डेड। ठीक है, और लास्ट ऑप्शन दे दिया इनमें से कोई नहीं या नन। ठीक है, तो होता है क्या, जब हम लोग अक्सर साइटोलॉजी पढ़ते हैं, कोशिका के बारे में जानते हैं, तो दिमाग में बैठा रहता है प्लांट सेल, इसका सबसे बाहरी कवरिंग क्या होता है, सेल वॉल। और नॉन लिविंग हम पढ़ने के बावजूद बार बार नॉन लिविंग शब्द पे ध्यान नहीं देते हैं, दिमाग में बैठा रहता है कि प्लांट सेल का बाहरी कवरिंग क्या होगा, सेल वॉल होगा। तो कई बार बच्चे जब एग्जाम देने जाते हैं और वहां क्वेश्चन आ गया outer most covering of plant cell is, ये क्वेश्चन दे दिया और ये ऑप्शन उनको नहीं दिया गया, लेकिन जैसे ही ये क्वेश्चन वो पढ़ते हैं उनके दिमाग में हिट करता है आंसर कौन सा, सेल वॉल। और चूंकि वो वहां हड़बड़ाहट रह, में रहते हैं क्वेश्चन बनाते समय एग्जाम में, और दिमाग में बैठ चुका क्या बाबू, सेल वॉल, और वो देखता चला गया सेल वॉल नहीं है, सेल वॉल यहां भी नहीं है, यहां भी नहीं है, नन में टिक मार के आ गए।
अब जब नन में टिक मार के आ गए तो आंसर तो गलत हो गया। क्यों भैया? क्योंकि यहाँ करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका? सेल वाल। देखिए ये कैसा नेचर का होता है, नॉन लिविंग नेचर का, इसलिए टिक सही आंसर में लगेगा कौन सा? नॉन लिविंग। लेकिन दिमाग में उस समय हड़बड़ाहट में बैठा हुआ था सेल वाल और हम खोजना शुरू किए सेल वाल, नहीं मिला सेल वाल तो हमने किसमें टिक लगा दिया? नन में, जबकि ये आंसर क्या हो जाएगा? गलत। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है बायोलॉजी को जब आप पढ़ते हैं अच्छे से समझ के पढ़िए, बहुत अच्छे से समझ के पढ़ना है, कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए, जिससे क्वेश्चंस में चॉइस अगर बदल भी दिए जाएँ तो आपका आंसर गलत ना हो। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत सावधानी से पढ़ के बनाने वाला क्वेश्चन होता है, ठीक है। एग्जामिनर यहीं पर आपको धोखा देने की कोशिश करता है चॉइसेस को बदल करके, ठीक। उसी तरह से ध्यान से देखो, यहाँ पर अगर क्वेश्चन बदल दिया जाए और यहाँ कह दिया जाए outermost covering of animal cell is, plant cell के बजाय कौन सा सेल दे दिया? एनिमल सेल। तो फिर इसका आउटर मोस्ट कवरिंग क्या होगा? तो हम जानते हैं सेल वाल नहीं होगा, कौन सा चीज होगा? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो फिर यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? लिविंग, ठीक। लेकिन पता चला प्लाज्मा मेम्ब्रेन दिमाग में बैठा हुआ है, यहाँ खोज रहे थे प्लाज्मा मेम्ब्रेन नहीं मिला, नन में टिक लगा के आ गए, तो फिर वही गलती यहाँ हो गया, ठीक है। तो एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि सेल वाल कैसा है, नॉन लिविंग, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसा है, लिविंग। हो सकता है कि हमको इसके स्थान पे ये ऑप्शंस मिले, ठीक है। तो इसलिए बायोलॉजी में अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से समझना है, तभी आपका क्वेश्चन सही ढंग से बन पाएगा, ठीक है। चलिए अब इससे आगे देखते हैं क्या है बाबू। यहाँ देखो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर देखिएगा, यहाँ ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया, ठीक। इसके अंदर आइए तो ये फ्लूइड मटेरियल है और यहाँ पर एक है ना स्ट्रक्चर है, गोल सा संरचना है, जिसको हम किस नाम से पुकारते हैं? न्यूक्लियस के नाम से पुकारते हैं। और न्यूक्लियस का हिंदी क्या होता है? तो केंद्रक, ठीक है। न्यूक्लियस का हिंदी क्या होता है? केंद्रक। और ध्यान दीजिएगा, इस न्यूक्लियस को हम लोग कहते हैं बेटा हेड क्वार्टर ऑफ सेल, या इसी को हम कहते हैं ब्रेन ऑफ सेल। कोशिका का क्या कहते हैं? ब्रेन बोलते हैं। तो ये न्यूक्लियस कोशिका का हेडक्वार्टर या ब्रेन क्यों कहलाता है? तो इसका जवाब है, कोशिका के अंदर जो भी एक्टिविटी चलती है, जो भी प्रक्रियाएँ चलती है, उनको कंट्रोल कौन करता है? ये न्यूक्लियस कंट्रोल करता है। इसलिए न्यूक्लियस को कोशिका का हेडक्वार्टर या कोशिका का ब्रेन कहते हैं, ठीक है। अब एक बात और ध्यान दीजिए, न्यूक्लियस के अंदर एक छोटा सा संरचना है, इसको हम लोग क्या कहते हैं? न्यूक्लियोलस। और इसका हिंदी क्या होता है? केंद्रिका, ठीक है। न्यूक्लियोलस का हिंदी क्या हुआ? केंद्रिका, ठीक।
अब यहाँ ध्यान से देखिएगा कि ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है, देखिए ये बाहर में प्लाज्मा मेम्ब्रेन हुआ और ये न्यूक्लियस का अपना झिल्ली है जिसको हम न्यूक्लियस का मेम्ब्रेन बोलेंगे, ठीक है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन और इस न्यूक्लियस के मेम्ब्रेन के बीच में ध्यान से देखिएगा यहाँ फ्लूइड मटेरियल मौजूद है। फ्लूइड मटेरियल का मतलब द्रव पदार्थ यहाँ प्रेजेंट है, ठीक है। और उस फ्लूइड मटेरियल में ये सभी भी हैं, बहुत सारे चीज आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा, इस फ्लूइड मटेरियल समेत इन चीजों को जो कहां पाए जा रहे हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच में, ठीक है। तो इसमें ये जो फ्लूइड मटेरियल है और प्लस ये सारे चीज जो भी यहां मौजूद हैं, इनको कहा जाता है साइटोप्लाज्म। क्या कहा जाता है बाबू? साइटोप्लाज्म, ठीक है। तो सबसे पहले देखिएगा यहां दो शब्द है, एक शब्द है साइटो और दूसरा शब्द कौन सा है? प्लाज्म। प्लाज्म का हिंदी होता है बेटा द्रव, ठीक है, और साइटो का हिंदी होता है सेल, या इसको हम कहते हैं कोशिका, यानी इसका पूरा नाम हुआ कोशिका द्रव। क्या बोलेंगे इसको? कोशिका द्रव या साइटोप्लाज्म। कहां मिला? प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच में जितने फ्लूइड मटेरियल थे अब प्लस ये सारे सामान जो भी मौजूद हैं इसमें, उन सभी को मिला के क्या कहेंगे? साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव, ठीक है। एक और चीज देखिए, न्यूक्लियस के भीतर भी अगर आप देखेंगे तो न्यूक्लियस के भीतर भी ये द्रव पदार्थ पाए जाएंगे या फ्लूइड मटेरियल पाया जाएगा, और इसको हम कहेंगे न्यूक्लियो, ध्यान से देखिएगा, प्लाज्म। फिर वही बात, प्लाज्म का मतलब क्या हुआ? द्रव, और न्यूक्लियो का मतलब हुआ न्यूक्लियस, या जिसको हिंदी में कहते हैं केंद्रक, है ना। तो इसका हिंदी नाम होगा केंद्रक द्रव या न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। एक और बात देखिएगा, ये न्यूक्लियोप्लाज्म कहाँ है? तो कहेंगे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस की जो अपनी झिल्ली है, है ना, ये इसके अंदर पाया जा रहा है। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर ये क्या मिला? न्यूक्लियोप्लाज्म। और देखिएगा, इस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन समेत इस न्यूक्लियोप्लाज्म को आप क्या कहोगे? न्यूक्लियस, या क्या कहोगे? केंद्रक। ध्यान से देखिएगा, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, ये डबल मेम्ब्रेन होता है, आगे चल के इसके बारे में पढ़िएगा। अब प्लस इसके अंदर जो न्यूक्लियोप्लाज्म था, इनमें जो भी मटेरियल पाए गए इनको न्यूक्लियोप्लाज्म बोले। तो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अब प्लस ये न्यूक्लियोप्लाज्म समेत ये क्या कहलाएगा? न्यूक्लियस कहलाएगा, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा, ये न्यूक्लियोप्लाज्म प्लस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, अर्थात ये पूरा का पूरा न्यूक्लियस, और इसके साथ जोड़ के कौन सा चीज? साइटोप्लाज्म। जब इनको एक साथ देखें तो इनको कहेंगे हम लोग प्रोटोप्लाज्म। क्या कहलाएगा बेटा? प्रोटोप्लाज्म, जिसका हिंदी नाम क्या है? जीव द्रव्य। प्रोटोप्लाज्म को हिंदी में क्या कहते हैं? जीव द्रव्य, ठीक है। और प्रोटोप्लाज्म को कहा जाता है कि protoplasm is living matter of cell.
ठीक है, यानी ये प्रोटोप्लाज्म कोशिका का सजीव पदार्थ है, इसके बिना कोशिका को हम सजीव नहीं कह सकते हैं, या इसके बिना कोशिका के सजीव होने की कल्पना नहीं की जा सकती है। सेल को लिविंग हम नहीं कह सकते हैं, किसके बिना? प्रोटोप्लाज्म के बिना, क्योंकि प्रोटोप्लाज्म ही सेल का क्या है? लिविंग मैटर है। मैटर का मतलब क्या हुआ? पदार्थ, सजीव पदार्थ। ठीक है, अब जरा यहां ध्यान दीजिएगा, एक और बात, यहां हमको एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप मिल जाता है। कैसा मैथमेटिकल रिलेशनशिप, जरा सोचिए तो। अगर आपसे कोई कहे कि बताओ भैया प्रोटोप्लाज्म को कैस, किसको कहेंगे प्रोटोप्लाज्म, तो हम ऐसा कह सकते हैं प्रोटोप्लाज्म बराबर साइटोप्लाज्म और प्लस क्या? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस का मतलब न्यूक्लियोप्लाज्म और प्लस उसका मेम्ब्रेन, यानी पूरा का पूरा न्यूक्लियस। तो ध्यान दीजिएगा, इसको ऐसे हम लोग पढ़ेंगे, प्रोटोप्लाज्म इज इक्वल टू यानी क्या बाबू, तो साइटोप्लाज्म प्लस क्या बेटा, न्यूक्लियस। ठीक है, न्यूक्लियस में दो चीज आ रहे हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म और न्यूक्लियस का अपना मेम्ब्रेन, है ना। ये पूरा का पूरा न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म मिलके क्या कहलाया, प्रोटोप्लाज्म। अब आपसे कोई कहे कि साइटोप्लाज्म बराबर क्या होगा, तो आप बता सकते हैं आराम से, क्या भैया इसको इधर ले आइए, तो साइटोप्लाज्म बराबर क्या होगा, तो हम कह सकते हैं प्रोटोप्लाज्म, है ना, ध्यान से देखिएगा, प्रोटोप्लाज्म माइनस क्या, न्यूक्लियस, है ना। कैसे, तो देखिएगा, इस पूरे प्रोटोप्लाज्म से न्यूक्लियस को थोड़े के लिए हटा दो तो बचेगा क्या, साइटोप्लाज्म बचेगा। तो इसलिए कहेंगे साइटोप्लाज्म बराबर प्रोटोप्लाज्म माइनस क्या बोलिए तो न्यूक्लियस। ठीक है, अब उसी तरह से कोई तुमको बोले कि बताओ भैया न्यूक्लियोप्लाज्म, सिर्फ इस न्यूक्लियोप्लाज्म के बारे में बात करना है, तो न्यूक्लियोप्लाज्म बराबर क्या होगा, तो न्यूक्लियोप्लाज्म इज इक्वल टू, ध्यान से देखिएगा यहां क्या बोलना पड़ेगा, प्रोटोप्लाज्म, है ना, प्रोटोप्लाज्म माइनस क्या चीज, तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस का झिल्ली, और प्लस क्या, तो साइटोप्लाज्म, है ना, साइटोप्लाज्म। ध्यान से देखिएगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और साइटोप्लाज्म, इन दोनों को हटा दो प्रोटोप्लाज्म से, तो आपका क्या बचेगा, न्यूक्लियोप्लाज्म बचेगा। ठीक है, तो न्यूक्लियोप्लाज्म बराबर protoplasm minus nuclear membrane plus क्या बोलिए तो साइटोप्लाज्म। यानी कि ये सिर्फ द्रव पदार्थ की बात की जा रही है, न्यूक्लियस के अंदर जो द्रव पदार्थ है, तो बताइए ये द्रव पदार्थ को खाली अगर कंसीडर करेंगे तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अपने छट जाएगा और साइटोप्लाज्म अपने छट जाएगा। तो कह सकते हैं nucleoplasm is equal to protoplasm minus nuclear membrane plus क्या बोलिए तो साइटोप्लाज्म। ये मैथमेटिकल रिलेशनशिप आपको अच्छे से सोचने होंगे और इसी पर बेस्ड कई क्वेश्चंस भी आते हैं।
ठीक है, चलिए अब एक और बात हम लोगों को समझना था। अभी हम आपको बताए कि प्रोटोप्लाज्म जो है वो सेल का लिविंग मैटर है, कोशिका का सजीव पदार्थ है। ठीक है, इसके बिना सेल के सजीव होने की कल्पना हम नहीं कर सकते हैं। अर्थात अगर आपसे पूछा जाए कि अगर सेल के इस पूरे के पूरे प्रोटोप्लाज्म को, है ना, पूरे के पूरे प्रोटोप्लाज्म को, यानी न्यूक्लियस समेत ये सब जो भी है, अगर इनको सेल के बाहर निकाल दें, ठीक है, सेल के बाहर हमने क्या निकाल दिया, पूरा का पूरा प्रोटोप्लाज्म निकाल दिया। ठीक है, कहां रख दिया, तो ये सेल था मान लो, है ना, और टेबल पे सेल रखे और सेल का सारा प्रोटोप्लाज्म सेल से बाहर निकाल के टेबल पे रख दिए। तो बताइए ये सेल जिंदा बचेगा या ये मर जाएगा? तो कहेंगे ये मर जाएगा। क्यों भाई? तो प्रोटोप्लाज्म ही सेल का लिविंग मैटर है, और सेल से प्रोटोप्लाज्म निकाल देंगे तो क्या होगा बाबू, ये सेल खत्म, सेल मर गया। ठीक है, लेकिन क्या प्रोटोप्लाज्म जिसको हमने सेल के बाहर निकाल रखा है, ये प्रोटोप्लाज्म बाहर में आके, सेल के बाहर में आके जिंदा बचेगा क्या? तो कहेंगे नहीं, ये भी नहीं बचेगा। क्यों नहीं बचेगा? क्योंकि प्रोटोप्लाज्म जो सेल के अंदर पड़ा हुआ था, इसको कोशिका भित्ति, प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर में सुरक्षा देता है, बाहरी वातावरण से इनको क्या रखता है, अलग रखता है, इनको प्रोटेक्शन देता है। किसको? प्रोटोप्लाज्म को। कौन? तो सेल वॉल और प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और आपने सेल से इस प्रोटोप्लाज्म को बाहर निकाल दिया, तो जब बाहर निकालेंगे तो इनकी सुरक्षा खत्म हो जाएगी और बाहरी वातावरण में ये खुले में जिंदा नहीं रह पाएंगे। इसका यह मतलब हुआ कि सेल से प्रोटोप्लाज्म को बाहर निकालो तो सेल तो मरा सो मरा ही, प्रोटोप्लाज्म भी क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ये भी मर जाएगा। ठीक है, इसका मतलब यह हुआ कि अगर किसी को लिविंग होना है, किसी को है ना सजीव होना है, तो लिविंग होने के लिए क्या जरूरी है? तो कोई कहे कि सिर्फ इसमें सिर्फ प्रोटोप्लाज्म का होना जरूरी है, है ना। जरा सोचिए, सिर्फ प्रोटोप्लाज्म के होने से ये लिविंग हो जाएगा क्या? तो नहीं, क्योंकि अभी हम दिखाए कि प्रोटोप्लाज्म को निकाल के बाहर रखे, ये मर गया। ठीक है, और सेल तो यूं ही खत्म हो गया, कहा कि प्रोटोप्लाज्म बाहर आ गया तो सेल भी खत्म हो गया। इसका मतलब लिविंग होने के लिए प्रोटोप्लाज्म का होना तो जरूरी है, लेकिन ये प्रोटोप्लाज्म कहां होना चाहिए? एक निश्चित बाउंड्री के अंदर होना चाहिए, यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल वॉल के अंदर होना चाहिए। अर्थात कहां होना चाहिए? सेल के अंदर होना चाहिए। तो लिविंग होने के लिए बहुत जरूरी है कि प्रोटोप्लाज्म तो हो ही, लेकिन वो कहां हो? सेल के अंदर हो। अर्थात लिविंग होने के लिए जरूरी है कि जीव का शरीर किसका बना हुआ हो? सेल का या कोशिका का बना हो।
यानी सजीव वो होंगे जिनका शरीर कैसा होगा, कोशिकीय होगा या कोशिका का बना होगा, और उस कोशिका के अंदर क्या पाया जाएगा, प्रोटोप्लाज्म। क्लियर हो गया। और जो नॉन लिविंग होते हैं बाबू, उनका शरीर कोशिका का बना हुआ नहीं होता है, ठीक है। और लिविंग वो होंगे जिनका बॉडी किसका बना होगा, सेल का बना हुआ होगा। क्लियर है। चलिए, खाली प्रोटोप्लाज्म होने से लिविंग नहीं होगा। प्रोटोप्लाज्म कहां होना चाहिए, एक निश्चित बाउंड्री के अंदर। और जब निश्चित बाउंड्री से इसको घेर दोगे तो यही क्या कहलाएगा आपका सेल। यानी सजीव होने के लिए सेल का होना जरूरी है। यानी सजीव का शरीर कैसा होता है, कोशिकीय होता है या कोशिका का बना होता है, ठीक है। और जो निर्जीव होते हैं उनके बॉडी सेल्स के बने हुए नहीं होते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हम लोग समझ गए है ना किसके बारे में, प्रोटोप्लाज्म के बारे में, ठीक। अब ध्यान दीजिएगा, एक शब्द आज से आपसे पूछा जाएगा, उसका नाम क्या है, तो दैट इज नोन एज, है ना, ऑर्गन। एक शब्द है आपसे पूछा गया, भैया ऑर्गन का मतलब क्या होता है, और एक दूसरा शब्द है उसका नाम है ऑर्गेनेल, ठीक है, ऑर्गेनेल। तो ऑर्गन और ऑर्गेनेल में क्या अंतर है, आपसे मान लीजिए क्वेश्चन कर दिया गया, क्या जवाब दीजिएगा इसका, तो जरा ध्यान से सुनिए। ऑर्गन को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं बेटा, अंग कहते हैं। ऑर्गन को हिंदी में क्या कहा जाता है, अंग, ठीक है। और ऑर्गेनेल को हिंदी में कहा जाता है कोशिकांग, कोशिका का अंग, ठीक है। और ऑर्गन क्या हुआ, सिंपली अंग। तो ध्यान से देखिएगा, जो भी बहुकोशिकीय जीव होगा, बहुकोशिकीय जीव का मतलब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, जिनका शरीर बहुत सारे कोशिकाओं से बना है, जैसे हम लोग हो गए, ठीक है, हम लोगों का शरीर बहुत सारे कोशिकाओं से बना हुआ, या कोई प्लांट हो गया है ना, इनका भी शरीर बहुत सारी कोशिकाओं से बना हुआ है। तो बहुकोशिकीय शरीर वाले जो भी जीव होते हैं, ठीक है, उनके जो बॉडी के पार्ट्स होते हैं, जैसे हमारा बॉडी है तो हमारा कान हो गया, हमारा नाक हो गया, हाथ हो गया, पैर हो गया, उंगली हो गया, ठीक है, और शरीर के अंदर भी बहुत सारे छोटे छोटे पार्ट्स होंगे, तो इनको हम किस नाम से पुकारेंगे, अंग के नाम से या ऑर्गन के नाम से। उसी तरह से ये जो प्लांट है बेटा, तो इस प्लांट में ध्यान से देखिएगा, ये पत्ती है, ये तना है, ये जड़ है, तो ये सब भी क्या कहलाएगा, ऑर्गन या अंग के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। लेकिन कोशिकांग क्या है, तो जरा ध्यान से देखिए, इस शब्द का संधि विच्छेद कीजिए, कोशिकांग को तोड़िए तो कोशिका प्लस अंग, यानी कोशिका का अंग, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, ये ऑर्गेनेल क्या हुआ, इस कोशिका के अंदर पाए जाने वाले अंग, इसके अंदर पाए जाने वाले हिस्से को हम क्या कहते हैं, ऑर्गेनेल बोलते हैं। जैसे ध्यान से देखिएगा, कोशिका में ये न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस भी क्या है, एक ऑर्गेनेल है।
उसी तरह से ध्यान से देखिएगा, इसमें क्लोरोप्लास्ट है तो ये भी क्या है, ऑर्गेनेल है। माइटोकॉन्ड्रिया ये भी ऑर्गेनेल है, राइबोसोम ये भी ऑर्गेनेल है, है ना, लाइसोसोम ये भी ऑर्गेनेल है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी कॉम्प्लेक्स, ये सभी के सभी क्या कहलाते हैं, ऑर्गेनेल कहलाते हैं या कोशिकांग कहलाते हैं। ठीक है, चलिए अब इसी में हम लोगों को बारी बारी से, है ना, कोशिका के अंग को देखना है। यानी पहले हम लोग क्लोरोप्लास्ट पढ़ेंगे, उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया देखेंगे, राइबोसोम देखेंगे, लाइसोसोम देखेंगे। इन चीजों को हम लोगों को बारी बारी से देखना है। लेकिन ये मेरा वीडियो अगर हम आगे बढ़ेंगे तो थोड़ा ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसीलिए हम अपने इस वीडियो को इसी पॉइंट पर एंड करते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग, है ना, इन ऑर्गेनेल्स को बारी बारी से देखेंगे। ठीक है, और बाबू एक और बात हम कहना चाहेंगे कि मेरा ये लेक्चर अगर आपको पसंद आता है, आप अपने दोस्तों को भी शेयर करें, ठीक है, जिनसे उनको भी फायदा हो जाए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, है ना, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलता रहेगा। ठीक है।